प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दो हज़ार चौदह में अपने शपथ ग्रहण समारोह के साथ ही पड़ोसी देशों के साथ संबंध मजबूत करने की पहल की थी। अब भारत के साथ अपने संबंधों को नए आयाम देते हुए हमारे पड़ोसी देश Bhutan ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान देने का ऐलान किया है। ये सम्मान एक तरह से आभार प्रकट करने के लिए है, क्योंकि कोरोना महामारी के दौर में Bhutan के नागरिकों को सुरक्षित रखने के लिए भारत ने वैक्सीन की खेप भेजी थी। भारत और Bhutan के बीच अब रिश्तों की नई इबारत लिखी जा रही है। Bhutan ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान नगादा पेलगी खोरलो से नवाजा है। Bhutan के राजा और देश के शासक जिग्मे खेसर नामग्येल वांगचुक ने इस पुरस्कार का ऐलान किया है। उनका मानना है कि Modi ji हर मुश्किल में Bhutan के साथ खड़े रहे हैं। राजा वांगचुक ने भारत की बिना शर्त दोस्ती और पीएम मोदी के शासनकाल में दिए गए समर्थन को भी याद किया। भारत ने खासतौर पर कोरोना संकट के दौरान Bhutan की भरपूर मदद की थी। Bhutan के प्रधानमंत्री कार्यालय की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि पीएम मोदी इसके हकदार हैं और Bhutan की जनता की ओर से बधाई। Facebook पर जारी बयान में कहा गया है, सभी मुलाकातों में आप एक महान आध्यात्मिक इंसान लगे। आपके साथ इस सम्मान का जश्न मनाने को लेकर आशान्वित हूं। बता दें कि भारत ने पड़ोसी धर्म निभाते हुए कोरोना महासंकट से जूझ रहे Bhutan को कोरोना वैक्सीन की खेप भेजी थी। एयर इंडिया के विमान से कोविशील्ड की लाखों डोज Bhutan भेजी गई थी। भारत ने शुरुआती डोज के लिए कोई भुगतान भी नहीं लिया था। इन वैक्सीन की मदद से Bhutan ने अपने लोगों का टीकाकरण किया। दुर्गम रास्तों, बर्फीली नदियों और ऊंचे ऊंचे पहाड़ों से घिरे इस देश ने भारत से मिली वैक्सीन से अपने लोगों का टीकाकरण किया और महामारी के प्रसार को रोका। Bhutan के स्वास्थ्य मंत्री डैशो डेचेन बांगमो ने इस सफलता का श्रेय देश के राजा और लोगों को दिया है और अब Bhutan ने Modi ji को अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से नवाजा है। db live की report.